हेलो बच्चों, मैं आराधना वर्मा आप लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल Hindi ki padhaai पर स्वागत करती हूँ। बच्चों, आज की वीडियो में हम लोग कक्षा चार की हिंदी पुस्तक Rimjhim 4 का पाठ नंबर 8 कौन का एक worksheet सॉल्व करने जा रहे हैं। तो चलिए हम लोग इस पाठ की शुरुआत करते हैं, इसके worksheet को सॉल्व करना शुरू करते हैं। पाठ का नाम था कौन, जो कि एक कविता था और चूहे पर लिखा हुआ यह कविता था। इस पाठ में कुछ कठिन शब्द आए थे जिसका इंग्लिश अर्थ हम लोग देखते हैं। स्याही, स्याही का मतलब होता है इंक। अनाज, अनाज का मतलब होता है सीरियल। तस्वीर यानी कि पोर्ट्रेट। और खलीता, खलीता का मतलब होता है पॉकेट इन ए ड्रेस। रद्दी यानी वेस्ट मटेरियल। कबाड़ी, कबाड़ी का मतलब होता है रैग पिकर या वेस्ट कलेक्टर। सात नंबर है कागज, कागज का मतलब होता है पेपर। कूड़ा यानी कि गार्बेज। शरारत, शरारत का मतलब होता है मिसचीफ बिहेवियर। अब है आगे अगला है क्वेश्चन, समानार्थी शब्द लिखो। तो यहाँ कुछ शब्द हैं, उनके समान अर्थ वाले शब्द हिंदी में आपको लिखने हैं। तो स्याही, स्याही का समानार्थी शब्द होता है मशी। ये देखिए आप स्याही का पिक्चर। रद्दी का समानार्थी शब्द होता है कूड़ा। ये यहाँ पे एक कूड़ेदान है। दुनिया, दुनिया का समानार्थक शब्द होता है संसार। दुनिया का समानार्थक शब्द होता है संसार। और पोथी का समानार्थक शब्द होता है किताब। यहाँ पर संसार यानी कि वर्ल्ड और किताब मतलब बुक। इसी तरह से पांचवा है तस्वीर, इसका समानार्थक शब्द होता है चित्र। इंग्लिश में इसे पोर्ट्रेट भी कहते हैं। अनाज, अनाज का समान अर्थ होता है अन्न, जिसको कि इंग्लिश में सीरियल्स भी बोलते हैं। अगला प्रश्न है तुक वाले शब्द लिखो। तो कुछ शब्द दिए जाएंगे। तुक का मतलब होता है राइमिंग वर्ड, जिनका कि प्रोनाउंसिएशन एक ही जैसा होता है, लगभग लगभग अर्थ अलग होता है लेकिन प्रोनाउंसिएशन एक जैसा होता है। तो यहाँ पहला है रस्सी, रस्सी का राइमिंग वर्ड तुक वाले शब्द हो जाएगा लस्सी। रद्दी, जिद्दी, मिठाई, भाई, धाता, जाता, पन्ने, छन्ने। तो ये सारे जो भी हम लोग तुक वाले शब्द लिए हैं ये हमारे पाठ कौन का ही है, कविता कौन का ही सारे शब्द हैं। अगला है इसी कविता पर बेस्ड कुछ क्वेश्चन हैं जो कि पाठ से मिलते जुलते जो आपको नॉलेज हुआ है उसके आधार पर दिए गए हैं। कोष्टक में से सही शब्द चुनकर खाली स्थान भरिए। मच्छर भिनभिना रहा है, पानी ठंडा है, स्याही बिखरी है, सोना चमकता है, तितली उड़ती है। तो बच्चों, इसमें हम लोगों ने इस तरह का सिलेक्शन क्यों किया? क्योंकि यहाँ पर मच्छर शब्द जो है, मच्छर शब्द क्या है? मच्छर एक पुल्लिंग शब्द था, तो इसलिए रहा का हम लोगों ने सिलेक्शन किया। पानी ये भी पुल्लिंग शब्द है, तो इसलिए ठंडा शब्द का हम लोग क्या किए, यहाँ पर खाली स्थान में सिलेक्शन किए। स्याही एक स्त्रीलिंग शब्द है, इसलिए हम लोगों ने बिखरी को चुना। सोना एक पुल्लिंग शब्द है, इसलिए हम लोग चमकता शब्द को सेलेक्ट किए। तितली एक स्त्रीलिंग शब्द है, इसलिए हम लोगों ने उड़ती शब्द को सेलेक्ट किया। आगे है प्रश्न और उत्तर, यानी प्रश्नों के आपको उत्तर देना है। पहला प्रश्न है, कागज कौन कुतरता है? उत्तर है, चूहा कागज को कुतरता है। दूसरा है, रात को घर में घुसकर कौन कौन से जीव हानि पहुंचाते हैं? तो आप उत्तर देंगे, रात को चूहा, बिल्ली, छछूंदर घर में घुसकर हानि पहुंचाते हैं। ये देखिए चूहा का चित्र है, ये कौन है? ये छछूंदर है, ये बिल्ली है, ये सब रात को घुस करके हमारे घर में नुकसान पहुंचाते हैं। अगला प्रश्न है, दिन में घर में घुसकर कौन कौन से जीव हानि पहुंचाते हैं? तो दिन में गिलहरी, चिड़िया, कुत्ता घर में घुसकर हानि पहुंचाते हैं। ये गिलहरी है, चिड़िया है और ये कुत्ता, ये दिन में घुस जाते हैं हमारे घर में और नुकसान पहुंचाते हैं, हानि पहुंचाते हैं। अगला प्रश्न है, चूहे ने घर की किन किन चीज़ों को कुतरा और बिखराया? किसमें? इस कविते में। तो कुतरे हुए चीज़ों का हम एक लिस्ट यहाँ पर बनाए हैं जिनको कि चूहा कुतरता है। कागज़, बटन, जूते और बिखराया हुआ चीज़ जिसको कि बिखेर दिया, स्प्रेड कर दिया, वो था अनाज, स्याही और मिठाई। ऐसे चार अन्य जीवों के नाम लिखो जो चीज़ें कुतर कर खाते हैं। कुतरने का मतलब क्या होता है बच्चों? दांत से किसी चीज़ को काट काट करके और उसको खाना। तो इस तरह का ऐसे कौन कौन से चार जीव हैं जो इस तरह का काम करते हैं? चूहा, गिलहरी, खरगोश, साही। ये क्या करते हैं? चीज़ों को कुतर कर खाते हैं, दांत से छोटे छोटे टुकड़े में काट काट के खाते हैं। यहाँ आप चित्र देख रहे हैं, चित्र में ये चूहा है, ये गिलहरी है, ये खरगोश है और ये साही है। अगला प्रश्न है आपके लिए, कविता में जिस शरारती जीव की बात की गई है उसका चित्र बनाओ और उसमें रंग भरो। तो यहाँ पर आपको चूहे का चित्र बनाना है और उसमें रंग भरना, ये काम आप खुद करेंगे। अगला प्रश्न है बच्चों, दिए गए शब्दों से वाक्य बनाइए। तो नीचे आपको कुछ शब्द दिए जा रहे हैं जो कि कौन कविता पर बेस्ड शब्द हैं, जो कि कविता में आए हैं। आपको क्या करना है, उससे नए शब्द बनाने हैं। तो बटन जो कि इस कविता में आया था शब्द, उससे हम एक वाक्य बना सकते हैं, मेरे पास तीन बटन हैं। अनाज, वो भी आया है इस कविता में शब्द, इससे हम नया एक वाक्य बना सकते हैं, चूहे ने घर भर में अनाज बिखराया। फिर कागज़ से हम क्या बना सकते हैं सेंटेंस, कागज़ मेरे पास चमकीला कागज़ है। दुनिया से नया वाक्य बना सकते हैं, दुनिया गोल है। शरारत से हम क्या बना सकते हैं, मेरा दोस्त बहुत शरारत करता है। फिर आपको एक रचनात्मक लेख, छोटा सा एक लेख लिखने के लिए बोला जाएगा, जिसका कि शीर्षक क्या दिया गया है, उसका शीर्षक दिया गया है मेरा प्रिय मित्र, मेरा बेस्ट फ्रेंड है ना, मेरा प्रिय मित्र। इस पर आपको रचनात्मक लेख लिखना है बेस्ट फ्रेंड के ऊपर। तो आप कैसे लिख सकते हैं इस पर बेस्ट फ्रेंड का, पहले आप नाम लिखेंगे, जैसे कि सी राम मेरा प्रिय मित्र है, तो यहाँ पे आप राम लिख सकते हैं। राम मेरा प्रिय मित्र है, उसका घर मेरे घर के पास ही है, हम दोनों का विचार लगभग समान है, हम दोनों एक साथ खेलते और पढ़ते हैं, हम दोनों एक ही कक्षा में पढ़ते हैं, हमारी मित्रता में स्वार्थ की भावना दूर दूर तक नहीं है। तो बच्चों, उम्मीद करती हूँ आपको ये worksheet पसंद आया होगा, आपको इससे ज़रूर ही लाभ मिलेगा। अगले वीडियो में मैं एक और भी worksheet आपके लिए इसी लेसन का लेके आऊँगी, आप उसे भी देख लीजिएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, कमेंट करके बताइएगा आपको वीडियो कैसा लगा। अगर आप नए हैं चैनल पर तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल नोटिफिकेशन को प्रेस कर लीजिए, ताकि मैं जब भी नया वीडियो लेके आऊँ सबसे पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। और अगर आपने मेरे पिछले वीडियो नहीं देखा तो मेरे चैनल पे कक्षा एक से लेकर कक्षा दस तक के बहुत सारे Hindi की वीडियो उपलब्ध हैं, हर एक चैप्टर का question answer, व्याख्या सब कुछ उपलब्ध है, आप उसे आराम से देख सकते हैं। धन्यवाद बच्चों, देखने के लिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।